नमस्कार, BCN news के पोला स्पेशल कार्यक्रम में मैं दिशा आप सभी का स्वागत करती हूँ। सबसे पहले तो आपको मेरी और BCN की संपूर्ण टीम की ओर से पोले की ढेर सारी शुभकामनाएं। हम सभी जानते हैं कि भारत देश कृषि प्रधान देश है। किसान हमारे समाज में एक अहम भूमिका अदा करते हैं और बैल किसानों के जीवन का महत्वपूर्ण हिस्सा होते हैं। किसान बैलों को देवतुल्य मानकर उनकी पूजा अर्चना करते हैं। इसी के तहत बैलों के प्रति अपनी कृतज्ञता व्यक्त करने के उद्देश्य से हमारे देश में पोला यह त्यौहार मनाया जाता है। यह पर्व महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में खासा उत्साह के साथ मनाया जाता है। इस संबंध में अधिक जानकारी के लिए आइए देखते हैं हमारी खास पेशकश।
पोला त्योहार मनाने के पीछे यह कहावत है कि अगस्त माह में खेती किसान का काम समाप्त होने के बाद इस दिन अन्न माता गर्भ धारण करती है, यानी धान के पौधे में इस दिन दूध भरता है, इसलिए यह त्योहार मनाया जाता है। यह त्योहार पुरुषों, स्त्रियों एवं बच्चों के लिए अलग-अलग महत्व रखता है। इस दिन पुरुष पशुधन बैल को सजाकर उसकी पूजा करते हैं। स्त्रियां इस त्योहार के वक्त अपने मायके जाती है। वहीं छोटे बच्चे मिट्टी के बैलों की पूजा करते हैं। पिठोरी अमावस्या पर पोला पर्व धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन अपने पुत्रों की दीर्घायु के लिए चौसठ योगिनी और पशुधन का पूजन किया जाता है। इस अवसर पर जहां घरों में बैलों की पूजा की जाती है, वहीं लोग पकवानों का लुत्फ भी उठाते हैं। इसके साथ ही इस दिन बैल सजाओ प्रतियोगिता का आयोजन भी किया जाता है। पोला पर्व के चलते शहर से लेकर गांव तक धूम रहती है। जगह-जगह बैलों की पूजा अर्चना होती है। गांव के किसान भाई सुबह से ही बैलों को नहला धुला कर सजाते हैं। फिर हर घर में उनकी विधि विधान से पूजा अर्चना की जाती है। इसके बाद घरों में बने पकवान भी बैलों को खिलाए जाते हैं। पहले कई गांवों में इस अवसर पर बैल दौड़ का आयोजन भी किया जाता था, लेकिन समय के साथ यह परंपरा समाप्त होने लगी। इस दिन मिट्टी और लकड़ी से बने बैल चलाने की भी परंपरा है। पर्व के दो तीन दिन पूर्व से ही बाजारों में लकड़ी तथा मिट्टी के बैल जोड़ियों में बिकते दिखाई देते हैं। बढ़ती महंगाई के कारण यह अब करीबन 50 से 100 रुपए तक की जोड़ी में बेचे जाते हैं। इसके अलावा मिट्टी के अन्य खिलौनों की भी भरमार बाजारों में दिखाई देती है।
यह त्योहार दरअसल कृषि आधारित पर्व है। वास्तव में इस पर्व का मतलब खेती किसानी जैसी निंदाई, रोपाई आदि का कार्य समाप्त हो जाना है, लेकिन कई बार अनियमित वर्षा के कारण ऐसा नहीं हो पाता है। महाराष्ट्रियन परिवारों में पोळा पर्व के दिन घरों में खास तौर पर पूरनपोली और खीर बनाई जाती है। बैलों को सजाकर उनका पूजन किया जाता है, फिर उन्हें पूरनपोली और खीर भी खिलाई जाती है। शहर के प्रमुख स्थानों से उनकी रैली भी निकाली जाती है।
खास तौर पर छत्तीसगढ़ में इस लोक पर्व पर घरों में ठेठरी, खुरमी, चौसेला, खीर, पूड़ी जैसे कई लजीज व्यंजन बनाए जाते हैं। जिन जिन घरों में बैल होते हैं वे इस दिन अपने बैलों की जोड़ी को अच्छी तरह सजा संवार कर इस दौड़ में लाते हैं। इस पूजन के बाद माताएं अपने पुत्रों से पहले अतिथि कौन इस तरह पूछती है और पुत्र अपना नाम माता को बताते हैं। उसके बाद ही पूरनपोली और खीर का प्रसाद ग्रहण करते हैं। महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ के साथ साथ खंडवा तथा अन्य कई स्थानों पर मनाए जाने वाले इस लोक पर्व का नजारा देखने में ही खूबसूरत दिखाई देता है। मोती मालाओं तथा रंग बिरंगे फूलों और प्लास्टिक के डिजाइनर फूलों और अन्य आकृतियों से सजी खूबसूरत बैलों की जोड़ी हर इंसान का मन मोह लेती है। भाद्रपद की कृष्ण पक्ष की अमावस्या को मनाए जाने वाला यह पोळा पर्व कई समाजवासी बहुत ही उत्साहपूर्वक मनाते हैं। बैलों की जोड़ी का यह पोळा उत्सव देखते ही बनता है। इस अवसर पर बैल दौड़ और बैल सौंदर्य प्रतियोगिता का आयोजन किया जाता है। इसमें अधिक से अधिक किसान अपने बैलों के साथ भाग लेते हैं। खास सजी सवरी बैलों की जोड़ी को इस दौरान पुरस्कृत भी किया जाता है।
पोला का त्योहार हर इंसान को जानवरों का सम्मान करना सिखाता है। जानवरों का सम्मान करने की सीख हमें पहले से ही दी जाती है, लेकिन कुछ लोग इसे भूलकर जानवरों के साथ बेहद ही क्रूर व्यवहार करते हैं। इस चीज पर अंकुश लगाना समय की मांग है। आशा है कि आपको हमारी आज की ये पेशकश अच्छी लगी होगी। फिर एक बार आपको पोले की ढेर सारी शुभकामनाएं। नमस्कार।